हेलो फ्रेंट्स आसा है आप अच्छे होंगे जैसे कि मेरे वीडियो को देखते रहते हैं और जो है मेरे चैनल को सब्क्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए आप मेरे चैनल प्यारे संजीव शर को सब्क्राइब करना और दोस्तों को साथ सेर करना कमेंट में कुछ जो है बर्षानिया हो लिखिए और मैं पार्ट जो है 7 नाउन का जो है पार्ट जो है बच्चा हुआ था जेशे के पिछले वीडियो में पार्ट 6 नाउन के बारे में जो है हमने बताया था तो उसका जो है हम तीन चीजों को बारे में जो है बताएंगे कलेक्टिब नाउन और मेटेरियल और अविश्टिक नाउन के बारे में बताएंगे दोस्तों हस्ते मुस्कुराते जो है शिखिए इंग्लिस ग्रामर ट्रंसलेशन प्रियोग और भी बहुत सारी चीजों को जो है हम विडियो को बनाते रहेंगे तो देखने के प्रियास के रिए समझे आसानी से बताने का प्रियास किया गया है आपके इंग्लिस और भी मैं जो है अभी तो इंग्लिस चल रहा है GKDS का भी बनाता हूँ मेरे विडियो में देखिएगा तो मैं और जो है उमीद करूँगा आसा करूँगा आप जो है लाव उठाएंगे दोस्तो तो आईए जो है मैं विडियो को शुरू करता हूँ दोस्तो तो देखिए दोस्तो हमारा जो है कलेक्टिव नाउन शमुवा चक्षंग्या तो देख रहे हैं शमुवा चक्षंग्या में क्या होता है कि एक यह परकात के कोई भी बस्तो या व्यक्ति का समुव या जूंड का बोध कराता है एक ही किसिम के रहेगा कोई भी बस्तो हो चैसा जी हो या निर्जी हो तो एक ही तरह के जो है बस्तो का समुव में हो या जुन्ड में हो ग्रूप कहते हैं जिसको तो कलेक्टिव नाउन कहा जाता है तो इसका डिफिनिशन जोगा देखिए इस एक ग्रूप आफ परसंस और अदर क्रिचर्स एंड कलेक्शन आफ तिंग्स तो वही भी हो यह भी दूसरा जोभी डिफिनिशन हो सकता है जैसे होगा एक ग्रूप आफ लिविंग थिंग्स और ना लिविंग थिंग्स तो यह जो है सजीव बस्तु या निर्जीव बस्तु का समूँ होसता है तो सभी बस्तु कोई भी बस्तु हो सकता है बस एक समू होना चाहिए वो भी एक ही परकार का होना चाहिए माली ये टीम है खिलाडी है तो इन टीम के खिलाडीयों को जो है जो है एक ही तरह का होना चाहिए ना कि पांच जो है हाकी का हो जाए अब पांच जो एक किर्केट का हो जाए तो इस तरह समूह नहीं कहेंगा किरकेट के टीम के प्लेयर खिलाडी है तो टीम जो है प्लेयर जो है प्लेयरों को जो है एक ही तरह के प्लेयर यानि किरकेट के प्लेयरों के खिलाडी को जो है टीम कह सकते हैं चाहे हाकी कहो या किसी भी गेम कहो तो हम जो है काशकते हैं कि ये टीम तो टीम क्या हो गया एक ही परकार के व्यक्तियों का समूँ हो गया उसी तरह मान लिजिए यहाँ पर लिखा है गुरूप आप वर्संस और अदर क्रियेचर्स आर्मी है तो आर्मी जो है हो जाएगा सुल्जरों, साइनिकों का समूँ हो जाएगा विद्यार्थियों का जो है क्लास होता है एकी तरह के बच्चे जो है क्लास वही होता है एकी तरह के बच्चे, एकी क्लास के बच्चे जो एकी पाठ को जो है बढ़ाया जाए अर्थाते एक ही ग्रूप के हो यह लिविंग ठिंग्स हो गया अधर एक्जाम्पल से देखेंगे तो ड्रूब आफ काइटल पसुओ का जुन्ड हो गया देख रहे हैं दोस्तों अच्छे से समझने का परियास करें हम समझाने का परियास करेंगे तो देखेंगे है यहां पे है तो हमारा जो है हर्ड आफ काइटल या ड्रूब आफ काइटल तो यह दोनों का एक ही मतलब हो पसुओ का जुन्ड उस पर देखेंगे उस पर वाला में बताया है ए जूरी आफ जूर्ज नेधिसों का जो है समूम होता है उसको जूरी बोलते हैं तो यहां पर देखेंगे चीटियों का जुन्ड का जो भी है बहुत सारा जो एक्जाम्पल दिया हुआ है देखेंगे यहां पे चीटियों का जुन्ड को जो है कई जो है एक स्पेलिंग है देख रहे हैं चीटियों का जुन्ड को जो यहां पर देखिए, ए निष्ट अफ एंड्स, एन आर्मी अफ एंड्स, ए स्वार्म अफ एंड्स, यानि कुल मिलाके जो है चीटियों का जुन्ड को जो है, निष्ट भी कहा ज़ता, आर्मी भी कहा ज़ता है, स्वार्म भी कहा ज़ता है, दोस् अब यहां देखेंगे A Flak of Words पच्छियों के जुंड को जो है A Flak of Words से भी कहा जता है तो यहां पर देखेंगे इसी तरह का Living Things, Non-Living Things उपर देखें हम Living Things के बारे में हमने चर्चा की है उपर जो है जिश टीम है, कलास है आर्मी है, जूरी है तो यह सब जो है, पसू है, चीटी है तब सजीव हो जाएंगे और Non-Living Things में देखेंगे दोस्तों यहां पर दिया है Non-Living Things जैसा कि आप सब समझते हैं A Valley of Shots A Valley of Arrows A Valley of Stones A Valley of Missiles तो A Valley of Shots तो यह हो गया 60 में गुलियों का वर्षा हो गया फिर वाडों का वर्षा हो गया पथरों का वर्षा हो गया सस्त्रों का वर्षा हो गया तो इस तरह Non-Living Things का यह ग्रूप है सम्मू है, जुन्ड है इस परकार हम जो है कर सकते हैं कि कलेक्टिम न उन एक ही तरह के समू का बूद कराता है जुन्ड का बूद कराता है तो दोस्तों जो है बहुत सारे उदान है और उदाना देखने का पर्यास करें समझें, और भी हम बता रहे हैं जिसको समझने का अर्थ पर्यास करेंगे अर्थ भी दिया हुआ है जैसे कि आप जो है देखके समझने का पर्यास करेंगे जिसमें दो सारे चीजों को जो है जिक्र किया गया है जुन्ट का हमने इकठा करके एक जगर नोट्स बनाए हैं दोस्तों तो देखिए दोस्तों और भी समयोट के बारे में आपसंजे देखे तो आप जो है एक तरह से दुसरे तरह से समझ सकते हैं जैसे हम वाट्स अप्स वीस्बूबग और भी कई तरह के समयोब या जुन्द बनाते हैं कई तरह की संस्थाए है बैंक में भी है तो इस तरह जो है जैसे कि जानते हैं कि WhatsApp ग्रूप में जो है किसी भी जो है एक वेक्ती जो है एडमीन होता है और सारे चीजों और दोस्तों को जोड़ देता है तो ये ग्रूप हो गया यानि कि एक तरह से चाहें स्कूल का ग्रूप हो या आप कहाँ सकते हैं कि Facebook में हमारे ग्रूप में इतने जो है या कोई जो है देखते हैं कि कमिटी बनता है कमिटी यानि समीती तो उसमें भी देखते हैं दोस्तों तो कमिटी भी एक तरह से जो है जो है कलेक्टिव नाव नहीं हुआ फेमिली हो गया तो इस तरह जो है एक ही तरह के जो है समीती में भी लोग जो है रहते हैं एक ही मकसद से तो ये जो है collective noun है तो हमारा collective noun गैंग भी सुने होंगे गैंग तो गैंग यानि criminal ग्रूप होता है तो ग्रूप आप criminals तो इस तरह जो है गैंग कहते है यानि कि collective noun जो है क्या है? सम्मू है यानि एक ही तरह के सम्मू की चर्शा है जैसे कि मैं वीडियो में भी बताया है और आगे एक जमपल देखिए जिसमें हिंदी भी है और बहुत तरह के जो है देखने को मिलेगा देखते रही दोस्तों तो दोस्तों देखते रही है यहाँ पर जो है collective noun के जो है बहुसार उठारण है इंदी भी है देखते रहेंगे जैसे देखते रही है दोस्तों यहाँ पर बहुत चारे उठारण दिया गया है देखने समझने का पर्यास करें यहाँ पर सबका हिंदी इंग्लि शाब दिया हुआ है आप इसको जो है कोई दिक्कत नहीं है देखके समझने में कभी कलेक्टिव नाउन है और देखते रहिए देखते और भी दवता रहे हैं दोस्तों यहाँ पर देखिए कभुतरों का जूंड एबरेशा पीजन्स एगस्टा विंड हवा का एक तेज जोका यह सब जूंड ही है यानि ग्रूप भी है तो आप इसको बारी बारी से जो है मैं इकठा करके से लिए यह रखा हूँ जांपल में तो मैं देही दिया हूँ फिर भी जो है बहुत सारे उदारों को जो है देखने समझने का प्रयास कीजिए ताकि हम जो है आपको अच्छा से अच्छा जो है नालेज दे सके आप जो है इस चीज को अच्छा से समझे यही जो है मेरी आप लोग पे द्वारा दिया गया जो है दुआ है ताकि और मेनत करूँ और अच्छे अच्छे वीडियो बनाता रहूं आपको ग्यान मिलता रहा है जिन्दिगी में है क्या दोस्तो तो ये देखते रहिए हमारा जो है सारे जो है एक्जामपल जो है सबका हिंदी अर्थ दिया हुआ है कोई भी जो है अपना जो है कलेक्टिव नाउन इसमें से सुझाओ हमारे कमेंट बाक्ष में दीजिए या कोई मन में जो है प्रश्न होता पूछिए तो इस तरह जो है कलेक्टिव नाउन के जो है पोवसारा जो है भरमार एक्जामपल है ये जो है कलेक्शन अफिपुल का जो है मैंने तो लिविंग तिंग्स ना लिविंग है असानी से देखिए समझिए इसमें कोई जो है चिक्कत नहीं है जैसे कि इसमें से हमने बहुत सारे उदाहन जो है पीछे बता दिया हूं देखते रहे तो देखिए ही दोस्तों यहां पर जो है एक कांसिल आफ मिनिस्टर्स मन्तिरियों का परिशद है कांसिल अडवाइजर जो यही सलाकारों का परिशद है शी तरह जो है एक फुरलरी आफ अडेंटिव कालर्स तो सारे जो है कलेक्टिव नाउन है आप जो है मैंने पीछे रहे भी गैंग वाल भी सारह बताए थे लिविउंग फिंक्स ग्रूप में तो यह जो है यहाँ पर लोगों के भीड बेपारियों के समीथी संस्था के समीथी किसी परकार क के दस्तकार, कलाकार, सिर्पकार मिथش करी Belці, चितरकारी जो भी कलाकार है या जिसका जो भी है, शंक estáms, तो यहां पर बहुत शारे जो है, सब यह सजीव यानि लिविंग दिंग्स के बारे बताया गया गया है दोस्तों, बारी बारी से देखेंगे तो हमें जो है बहुत शारा उदाहरण जो है देखने को मिलेगा दोस्तो तो इस परकार हम जो है इक एक चीजी को जो है समझेंगे देखते चलिए दोस्तो तो हमारा जो है इस परकार का वीडियो जो है बहुत शारे उदाहरण मैंने इसलिए तयार किया है ताकि ये कहीं से कठा करके बनाया गया है आप लाब्स ले सके तो यहां पो जो है दोहु सारे उदहरण है आप भारी-भारी-छीश को समझ्जिए देखिए इसमें कोई दिक्कत नहीं है आप जो है असानी से समझ ले तमझते जाएए कोई भी जो है यहाँ पर देखिए collection आप जो है वेपारियों की मंडली भी है कि लड़ियों का सुबत आये थे अभी उसमें उगदारण में collective definition दिये थे with example I gave you all friends definition with examples satisfaction collection of animals, birds and insects देखिए दोस्तों यहाँ पर देखेंगे देखिए सेरों का दल या जुण्ड बंदरों का जुण्ड देख रहे हैं तो इस परकार जो है हम इतना सारे एक्जमपल जो है आपी लोगों के समझने कब बस्तित तयार की गई है मिटेरियल जो है यहाँ देखिए तो सब का छोटे बड़े किताडों जिवाडों इशाडों एनिमल जनवर पच्छी साब जो है दिया गया है तो आप और भी देखेंगे दोस्त और भी हम बताएंगे बस्तिगों का जो है जुन्ड कलेक्शन गर्प के बारे जो देखिए दोस्तों यहाँ पर इस सोल अफ हेरिंग्स मच्छीों का समनद्री मच्छीों का जुन्ड है इस सोल अफ इसे मच्छीओं का जुन्ड है इसी तर मच्छलियों, सिशमारों, स्ुईयों का जुंद जो है साब देखते जाएए गदहों का जुंद, मोरों का जुंद तो यहाँ पर देखिए देखिए दोस्तो लीटर आफ पपी कितेंट पिगलिंच तो यहाँ पर बारी बारी से धोय ध्यान से देखते जाएए दोस्तों एहाई वाफ बीच, मदमुक्यों का छट्ता एहाँ अफ डीर यहाँ पर देखते जाएए दोस्तों बारी बारी से अराम अराम से जो है दोस्तों देखते जाएए सभी का जो है यहां पर एक्जामपल अराम से जो है देखने को मिलेगा तो आप जो है दियान से देखिए हमने बताया था बारी बारी से देखने का पर्यास कीजिए आप लोग जो है बहुत शारे उदाहन को देखेंगे समझेंगे तो हमारे दिखाने का मकसद यही है दोस्त और भी हमारे विडियो बनते रहेंगे यहां बहुत सारे चीजों का जो कलेक्टिम नावन का खोलते हैं मिलता नहीं है परतियों की परिशा और बहुत सारे पुछा जाता है और बहुत लोग के जनकारी के लिए एक अठा जो है बहुत से रहोधारनों को दिखाने का प्रयास मेंने किया है ताकि आप लोग जो है देख सके चाभियों का गुच्छा गुरू का गुच्छा बहुत से चीजों के गुच्छा होता है लेकिन हम जो है या कट्थित जो है, एक समूह हूँ जो है, कहां हम एक जो है अघरल नूड बना के रखेंगे, तो और अछा रहेगा दोस्त। मेरे अने वाले बहुश्यOS और विकाई या कोई वी विभाग टीचर हो इा कोई भी जो है तयारी करने वाले हो या तयारी करते हो जब के लिए लख दायक है। तो चलिए दोस्तों और भी देखिए यहां को जो है और भी हमारे उडाहरण है बारी-बारिशे नाउन के जो है कलेक्टिव नाउन के जो है उडाहरण देखते जाएए तो पॉंच अपला इंटेन्स, जो है केला का गुच्छा, तो गोँनत करते हैं, अतियारों कुछ युदिये बर्याश करें, यह सबी चीजे बारी बरि tor देखने समझने करें, हम जो है, वीडियो का माधे Dafne से जो है, बहुत सारे चीजों को जो है, हमने नोट्स खूर करके, जो है अच्छे से समझने का लंबा वीडियो हो शकता है लेकिन अच्छे समझने के लंबा कुछ नहीं है समझ में आ जाए वही अच्छा है चबसे बड़ियां बात यही कहेंगे दोस्त और उन लोगों को दीजिए समझाईए तयारी करने वाले को जो है असानी से समझ में आ प्रत्यों की परिच्छा के लिए बहुत बड़े जो है काम की चीजे हैं आईए दोस्त देखते चलिए और भी हमारे जो है कलेक्टिव नावन के उदारण है जिसको देखने समझने का परियास करें और भी उदारण देखिए दोस्त देखिए राष्ट्रों के संधी जो है यहाँ पर देखेंगे Library जो है Library of Books पुस्तपो का समरूग जो कहा जता है यह संग्रह कहा जता है कीचण का डेर क्या है बहुत सारे English पैसेज बहुत सारे चीज़ों को जो है लिखते हैं देखते हैं किताबों में कुछ मालूम नहीं होता है तो यह जो है हमारा देश जो है हिंदी भासी देश है मर्ज भारत की राष्ट भासा हिंदी है तो लिए हम हिंदी में फ्रेजने का पर्यास करेंगे ज्यादा तर जो है समझने के लिए अच्छा जो है जनकारी मिलेगी दोस्त तो हम जो है वीडियो के मादे हम से देखते चलेंगे नमों की सुची नमावली जिसको रोल आप नेम्स करते हैं कि रोल नमर भी बहुत लोग करते हैं तो हमारा जो है मकसद है कि आप अधिक सदिक उदारणों को जो है देखे समझे कहीं से भी बहुत शार करें उदारणों का ताकि अधिक सदिक वो दारण जो है हमारे काम की चीजे होती है और भी बहुत सारे word-beating, speaking का बहुत सारे जगह होपों जो है हमारा जो है काम लगता है तो आईए देखिये और भी दारण है दोस्त वहने का पर्यास करेंगे यहां देखिये दोस्त तो हमारा सारा एक्जामपल यहां पर देखते रहेंगे देखिए आप कह रहा है कुछ जो है एक्जामपल से है Some important abstract nouns Common noun है तो common noun से जो abstract noun के इशे बना है हमने definition में दिया था दोस्त कि जैसे कि एक सन भी होता है विश्टेक नाउन में तो यही देखिए एक सन बेबी का जो है बेबी तो कामन हो गया लेकिन यहां जो है देखेंगे बेबी हुट कहेंगे बच्पन बच्पना कहेंगे तो यहां पो देखेंगे बांड का बांडेज हो गया तो ये जो है कैसे एक दुसरे से टांस परेंट हो जाता है और थाट टांसफर कहेंगे टांसफर्मेशन कहेंगे लेकिन जो है एक दुसरे सब्द जो है अलग-अलग है एक से एक्षन बना है तो ये कामन नाउन से जाविश्टेक नाउन बनाने का तरीका है transformation नहीं कर सकते हैं क्योंकि transformation जो है यह कही अर्थ होता है लेकिन अर्थ यहां अलग हो जाएगा तो king है, friend है, friendship है, child है, childhood है तो child बने बच्चा होता है जहें इस तरी हो, पुरुष हो childhood मने हो गया बच्वना जिसे की baby भी कामन है baby hood जो है बच्वना friend का friend में दोस्त, friendship, दोस्ती दोस्ताना king जो है, kingship, राज, देखिए यहां पे mynhood इसी तरह जो है, noun बना है concern noun, तो abstract noun तो सारे इन चीजों को और सभी नहीं दिया है तो बहुत सारे उदों को जो है हमने google जो है translate apps के मादेयम से भी बहुत सारे चीजों को जो है hindis, अंग्रेजी कई भासाओं में जो है देखने का प्रयास किया है और हमने उसी जो को जो है video में बताया है google input यारे संजीव शरीशी चैनल में हमारा देखियेगा कि कैसे जो है इंग्लिस का हिंदी, हिंदी का अंग्रेजी कोई भी भासा में जो है बना हुआ है तो आप उसको देखियेगा इस तरह हमारा अजेक्टिप से भी बना है अब इस चेक्टनाओ तो सारे अर्थों को कहना जएदा लंबा हो जाएगा तो कुछ-कुछ जो है वर्डो को अपने google input के माधियम से या google translate में अब्स अगर mobile रखे होंगे तो यह देख सकते हैं तो और भी हमारा जो है दोस्तों यहां पर उदाहरण दिया हुआ है अजेक्टिप से जो है अब श्रिक नाउन बनाने का तरीका है तो यहां जो है बहुत शारे उदाहरण देखते जाएए तो हमने बस इतना ही और भी जो है हमारा उदाहरण इतना ही खतम होता है और हम देखेंगे अगला जो है क्या देखेंगे तो तो हमारा जो है कलेक्टिव नाउन यह देखेंगे यहां पर जो है हम दिखा रहे हैं मैटेरियल नाउन इत डिनोट्स मैटेरियल विच एक्सप्रेसे मास यानि कि यहां नापतावल वाले चीज हो मैटेरियल जो खाने पिने के लिए होता है उसको हम मैटेरियल नाउन कहते हैं जिसे गिना नहीं जाता है वरन्तो मापा तवला जाता है इसको मैटेरियल नाउन करते हैं तिकसरा डिफिनेशन देखेंगे इट इस ने माप सविष्टेंस सविष्टेंस हमने होता है माप तवल और यहां देखेंगे वजन करने और मापने का भी शिल्शिला होता है लेकिन गिना नहीं जाशकता है जिसे कि बहुत सारे उदरण हम जिन्दगी में देखते हैं दोस्त मिल का है देखिए उदरण का अनुसार हम इसको चीज को समझा देते हैं दूद है दूद को क्या करते हैं मापा तवला जाता है लेकिन गिना नहीं जाता है दोस्त जिसे समान बनता है दूर से बहुत सारे चीजों जहें हम बनते हुए देखे हैं या बनाते हैं सिल्वर चांदी से भी, चीनी से भी तेल से भी, बटर से भी, गेओं से भी सोना से भी लाइन चुना होता है आईरन लोहा, उल्मन उन होता है स्टोन पत्थर से भी, घी से, काफी से, पेपर से, कट, दही से चाक से, खड़िया जिसको कहते हैं बरेक फास जल्पान होता है ठीशे, इसे एक जम्पल जो है मेटेरियल नाउन में आते हैं दोस्त तो मेटेरियल नाउन में दोस्त जो है हम बहुत सारे उदारणों को देखते हैं, समझते हैं और हम जो है, जानने का प्रयाश भी करेंगे और देखिए जैसे ध्यान दे ध्यान देने वाले बात यह है कि उड़, उड़ यानि लकड़ी जंगल भी होता है इसे उड़ को जो मेटेरियल नाउन में लिया गया है लेकिन इससे बनने वाले बस तो जो भी है कुर्सी, ब्रेंज, टेवल, मेज, बेंज, देशकर फरनीचर, अलमारी, जो भी हो तो वो भी जो है, आज आता है कामन नाउन में अब इस्टिक मेटेरियल में नहीं आएगा दोस्तों तो जिसे चेर हो गए रहता है चेर कई तरह का चेर होता है कामन नाउन और आपर नाउन अंतर बताये थे आप आसानी से जो है पार्ट 6 को देख सकते हैं प्रापर नाउन और कामन नाउन में हमने डिफरेंस बताया था तो जो है, यहाँ पे जो है हम देखेंगे और भी चीजे हैं दिखला रहा है कि बरेड भी जो है मैटेरियल नाउन है इसलिए एक रूटी के लिए हम जो एबरेड का प्रियोग करना करके हम एपी सबरेड का प्रियोग करते हैं तो मैटेरियल कुल मिला के जो है एक कामन सब्दों में कहे तो हम मैटेरियल नाउन को जो है यानि कि देखेंगे साधी बिया हमें या कोई परूजन होता है या कोई पार्टी होती है, तो कौन-कौन मैटेरियल लगेगा, बहुत मैटेरियल अच्छा है, बहुत बढ़िया मैटेरियल जो है, मिलाया था, यानि कि हम खाते पीते, जो है मैटेरियल सब बहुत जानते हैं, यानि द्रब्य वाचक, पदार्थ वाचक, तो ये होता है, सब अबिश्टेंट जो है, वह होता है मापतावल का छीज होता है. तो यानी कि मैठीरियल बहुत Waar जो है, जी सेख गिटी बाल्यूंजिं सब क्या है, मैठीरियल रख्रवा है. तो हम दोस्त जो है material यानि जिससे कुछ बनता कई चीजे बनता या कोई एक या दो या अन्य परकार की चीजे जो है नहीं बस्तु बने material noun होता है दोस्त अब देखें के दोस्त यहां पर हमारा जो है abstract noun आता है abstract noun जो है भाव आचक शंग्या है it can do quality condition or action दूसरा definition है it can neither touch nor see क्या कर सकते हैं इसे न तो क्योल नहीं इसे न चुछ सकते हैं न देख सकते हैं but only feel thought of क्योल मौसूस कर सकते हैं जिसे की देखेंगे सोचेंगे समझेंगे यार कोई बहुत लोग सोचते हैं तो क्या जो है क्या करते हैं दिखता है नहीं दिखता है क्योल क्या करते हैं मौसूस करते हैं क्या करते हैं दर्थ दोस्त क्या करते हैं तो हम मौसूस करते हैं न छूष सकते हैं ने देख सकते हैं, तो जहें से मरित्यू है, तो मरित्यू कहा गया, देखते हैं क्या दोस्त, नहीं देखते हैं, खुशी, हैपिनेश, चाइल्ड होड, यह सब क्या है, हम नहीं देख सकते हैं, यह हमारा देखने वाले चीज नहीं है, तो यह जो है, आदमी क हुआ है तो देखते हैं नहीं वो जो है इसके क्रियाओं को देखकर एकसन को देखकर हम जो है समझते हैं इमेंदारी चलिए अभी इमेंदारी पर एक बात करते हैं अनेश्टी सब्द आया है अनेश्टी सब्द को जो है हम बताने के परियास करेंगे यहाँ पर देखेंगे अनेश्टी अनेश्टी जो है हमारा सब्द है तो अनेश्टी शब्द जो है तो इमेंदारी होता है तो अनेश्टी शब्द में जो है कैसे जानेंगे कोई इमेंदार है की नहीं आदमी को देख के समझ लेंगे क्या नहीं दो तो कैसे हम जानेंगे कि वो इमेंदारी उसमें है की नहीं क्या दिखने से आदमी के समाज में अजयता है क्या मनदार है, आदमी के हाओ-भाओ, उसके प्रतिकिरियाओं को देखकर, जस्मान ली ये आपके अगल बगल में, कोई जान का होगा तो उसको जाنتे है क्या है, नहीं नहीं, वो इड़ार है, ठीके दोस्त, ति मैंदारी जो है जिसे माली सड़क पर एक कुछ गिर गया है आपिका आप उसका जाच करना चाहते है तो गिर गया है तो आपको जान बूजकर नहीं ले रहे हैं अप चले जा रहे हैं आगे तो वो जो है क्या करता है देखता है उनमें दिल में ही मनदारी होती है मन में मंदारी है तो कहें कि भाई भाई सहाब आपका गीर गया तो कहेंगे कि भूत की मंदार है तो इस परकारी मंदारी जो है दिखती है दिखती नहीं है सोरी अनुभर से हम उसके भाव भाव को समझ करके तो इस तरह जो है एक्षन भी आता है walking, speaking, writing, singing, तो यह सब एक्सन भी जो है अभिश्टेक नाउन में ही आता है, साइन्स और जो है आर्ट के विश्टे भी सब्जेक्ट जो होते हैं, फिजिक, समेस्टी, मैथ, पेंटिंग, तो यह सब जो है ड्राइंग, यह सब जो है विश्टेक नाउन में आता है, यह सब भी जो है विश्टेक नाउन में आता है, अब सोचेंगे कि इंगलिस उसमें भी है, कला में भी है, और साइन्स में भी है और लाइंग्वेज में भी हाँ, तो आप तो सेंटेंस में जीशे रहेगा और इसे समझेंगे, कि भासा है कि बूली है, तो इस तरह इंगलिस जो है दोनों में आ जाता है, विश्टेक में भी आ जाएगा, भासा में भी आ जाएगा, तो दोस्त दोनों में आप पढ़ने समझने के उपर है कि भासा की बात कर रहा है, कि भासा की बात कर रहा है, तो आप समझ जाएंगे, रोग, डिसीज, रोग, विमारी, कैंसर है, जोंडिस है, हडाइच है, तो ये सब जो है सिर्धर्थ, पीलिया, कैंसर, ये सब विमारिया भी जो है अविश्टेकनौन में याता है, पुलरल नमबर जो है, पुलरल नमबर के बता है कि अविश्टेकनौन का पुलरल नहीं होता अर्टिकल जो से एंडोका प्रियों को कि उसको देखिये एंडोक प्रियों मैं और परियों करता है उसके पहले इनका प्रियों कषिग होता है जी दूश्चरब Nissan को चम्त हो सकता है यूजी पर अबकर्व पर इसनने हैं नवहर्वार हमांस क मेंज़ती Özogard को में जना हो भी झ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले फिर जो है दोस्त हम मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत सभी लोगों का पढ़नाम नमस्कार दोस्त नमस्कार पढ़नाम